हाई गाईस वेलकम बेक टू माई चैनल तो आज मैं आपको सिखाऊंगी बहुत सुन्दर शॉर्ट कूर्ती की कटिंग एंड स्टिचिंग तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं तो यहाँ पर मैंने डेड मीटर कॉटन फेबरिक लिया है और सबसे पहले कपड़े को फोर फोल्ड करके बिछा दिया है तो अब यहाँ पर मैंने टोटल लंबाई रखी है 30 इंच और चोड़ाई है 11 इंच तो इसके हिसाब से अब हम यहाँ पर हमारे फिटिंग मेजरमेंट की मार्किंग करेंगे तो शुल्डर की चोड़ाई ले रहे हूँ साड़े 6 इंच आर्म होल की लंबाई है वो भी है साड़े 6 इंच तो हमें इस तरह से साड़े 6 इंच पर मार्क लगाना है वेस्ट की लंबाई है 14 इंच और हिट की लंबाई है 20 इंच इस तरह से हमें पहले लंबाई के सारे नाप लगा देने है फिर अब हम फिटिंग का नाब लगाएंगे तो अब यहाँ पर मेजरमेंट का नाब लगाएंगे साड़े आंड इंच पर और कमर का नाब लगाएंगे अब पोने साथ इंच पर और हिप का नाप लगाएंगे साड़े आठ हिंच पर तो इस तरह से हमारा जोबे मेजरमेंट बनता है उससे सबसे हमें इस तरह से पहले निशान लगा देना है फिर इन निशानों को हूँ इस तरह से मिला देंगे और फिर यहाँ पर उसके बाद हम 2 इंच अंदर की तरफ सिलाई मार्जिन के लिए एक्स्ट्रा लेंगे तो यहाँ पर 2 इंच और यहाँ पर चाक हम बनाते हैं तो इसके लिए हम यहाँ पर 1.5 इंच पर मार्ग लगाएंगे और इस तरह से इस लाइन को भी ड्रॉ कर लेना है और अब यहाँ पर हम आर्म होल की गोलाई भी मार्ग कर लेंगे तो इसके लिए मैं यहाँ पर फ्रेंच करू के मदद ले रहे हूँ आप इसके बिना भी बना सकते हैं और आदा इंच अंदर की तरफ हम इस तरह से गोलाई का शेप देंगे यहाँ पर आर्म होल हमें फिट वैठेगा या नहीं इसके लिए हम इसके यहाँ पर मेजरमेंट ले लेंगे तो यह साड़े साथ पिज बन रहा है यानि की यह पंदराईं चाहेगा हमारा और अब हम इसके कटिंग कर लेंगे और अब हम इसमें से फ्रंट पार्ट को अलग करके आर्म होल की जो गोलाई है अब इसे हम यहाँ पर कट कर लेंगे और अब हम यहाँ पर स्लीव की कटिंग करेंगे तो इसके लिए मैंने कपर को फोर फोल्ड कर दिया है यहाँ पर स्लीव में थोड़ा सा अलग बना रही हूँ, थोड़ा सा बलून स्लीव दे रही हूँ इसके लिए तो यहाँ पर हमारे स्लीव की चोड़ाई होनी चाहिए थी 9 इंच और उसमें मैंने 1,5 इंच एक्स्ट्रा लिया है, फ्रिल बनाने के लिए तो हमने यहाँ पर इसकी चोड़ाई ली है साड़े दस इंच और इसकी लंबाई है बारा इंच तो इस तरह से मैंने इस लाइन ड्रॉ कर ली है तो यहाँ पर हम सबसे पहले धाई इंच पर इस तरह से गहराई कनाप लगाएंगे और यहाँ पर हम सिंपल स्लीव में हम तीन इंच रखते हैं पर यहाँ पर हमें थोड़ा बलून देना है बनाना है इसके लिए हम साड़े चार इंच रख रहे हैं तो हम यहाँ पर साड़े चार इंच पर इस तरह से माक लगा देंगे और फिर हम जो सिंपल स्लीव हम ड्रॉ करते हैं उसी साबसे हम इससे ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ पर नीचे की और हम फिटिंग काना अपला जाएंगे पांच इंच पर और दो इंच लेंगे एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन के लिए अब उपर से इन दोरों निशानों को मिला देंगे और फिर इसके हम कटिंग कर लेंगे तो अब यहाँ पर हम नेक डिजैन मार्ग करेंगे तो इसके लिए मैंने पुक्राइब को डबल फोल्ड कर दिया है और बोटनेक बना रहे हैं तो इसके लिए मैंने गले की चौड़ाई लिए चार इंच लंबाई रखी है साड़े तीन इंच और आपको यहाँ पर जो भी गला चाहिए वह आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं करे लोग तीन उला भाई लिए वहाँ यहाँ कर दो बना पाहँ खुआने पूड़ाग कर दो इभा आपको नहाँ शेचिए कर दो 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 तो यहाँ बेकपाट के गले की डिजाइन भी हम ड्रो कर लेंगे इसकी लंबाई और चोड़ाई रखी है चार इंच और एक इंच हम बाहर की तरफ एक्स्ट्रा माप करेंगे और यहाँ पर हम बाद में डिजाइन को कट कर लेंगे और इसे हम कपड़े पर आयरन के मदद से चिपका देंगे और यहाँ पर नेक डिजाइन को मैंने कपड़े पर टेस्ट कर लिया है तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी नारी को इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे कर देंगे तो यहाँ पर हम कूर्थी का फ्रंट पट ले लेंगे इसके मीडल में हम एक कट लगा देंगे और एक सीधी लाइन मीडल में ड्रॉ कर लेंगे और नेक डिजाइन पर भी एक मीडल लाइन ड्रॉ कर लेंगे और फिर इन दोनों को मिला के इसके उपर हम इस नेक डिजाइन को अटेच करेंगे जब जब आपाफ़ जब कर्या है कर दो तो अब यहां पर हम स्लीव के स्टिचिंग करेंगी तो यहां पर स्लीव में बहुत ही सुंदर और सिंपल बलून स्लीव रख रहे हूं तो सबसे पहले हम नीचे से किनारी को डबल फोल्ड कर लेंगे तो अब यहां पर हम बीच में मिडल लाइन जो करेंगे और दूनों साइट से हम धाई इंच से लेते हुए हम प्लिट्स बनाना स्टार्ट करेंगे और फिर हम इसकी जो मेजर्मेंट से उसकी सबसे हमेसे मेजर कर लेंगे तो पहले हमें यहां पर इस तरह से छोटी छोटी प्लिट्स बनानी है तो उसके लिए मैं एक पिन की मदद ले रही हूँ तो यहां पर मैंने प्लिट्स बना लिए और इससे अब हम डबल फोल्ड कर कि हम हमारा जो नाप है उससाब से हम इससे मेजर कर लेंगे और फिर कम ज्यादा होगा तो इससाब से हम इससे एड़्जस कर लेंगे तो अब यहां पर हम स्लीव को अटेज करेंगे तो उसके लिए हम शोल्डर से हम इससे अटेज करना स्टार्ट करेंगे तो मीडल से हमें यहां पर स्लीव को रखना है और बीच में से अटेज करते जाना है झाल झाल कर दो कर दो कर दो तो यहां पर स्लीव बनकर तयार हो गई है आप देख सकते हैं यह सिंपल है पर फिर भी बहुत खुबसूरत लग रही है तो यहां पर फिटिंग का नाप जैसे लगाती हो बताती हूं तो यहां पर इसकी टोटल जो चोड़ाई आ रही है वो है साड़े 20 इंच और हमें रखना है इसकी फिटिंग साड़े सोलाई तो इसमें चार इंच ज्यादा हो गया तो दोनों साइट पर हम दो दो इंच पर इस तरह से माक लगा देंगे तो हमारी फिटिंग हो जाएगी साड़े सोलाई तो इस तरह से हमें सारे में हमें इस तरह से माक लगा के इसकी फिटिंग कर लेंगे तो यहाँ मैंने निशान लगा दिये हैं और अब हम इसकी फिटिंग कर लेंगे तो अब यहाँ पर इस तरह से सीदी सीदी हमें सीलाई लगाते जाना है और यहाँ पर थोड़ी सी इस तरह से जगा रखनी है वहाँ पर हमारा चाक बनेगा इसके लिए तो मैंने इसमें दोनों साइड पिटिंग कर दिये और अब हम इस तरह से कट लगा देंगे जिससे अंदर पूर्ती में खिचावना आए इसके लिए तो दोनों साइड हम ऐसे कट बना देंगे और फिर अब फिर हम इसका चाक बनाएंगे तो यहाँ पर चाक बनाने के लिए इस तरह से कपड़े को पेहले हम डबल फोर्ड कर लेंगे और फिर इसके ऊपर हम इस तरह से सिलाय लगाते बंदाने के और यहाँ पर ऐसे सिलाय को रोग देंगे अंदर ikने देंगे और फिर इसे दूसरे साइड टॉन कड़के चाहर्यी में से इसे डबल फूल्ड तरहने और सिलाए लगातेंगे तो यहां पर इस तरह से बहुती सुन्दर शॉर्ट टॉप्ट की रिजाइन बनकर तयार हो जाएगी जिसे आप जिन्स या प्लाजो किसी के सब साथ भी स्टाइल कर सकते हैं और आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक एन शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को हिट करें थेंक्स फोर वाचिंग